गुद मारींख, गुद मारींख, fabrication, आज हम l sortir writing के basics सिखेंगे मैं, letter writing के basics? और letter writing तो मैंने तब ही सीख लिघ थी, जब मैं Grad वन में था लेट में शो यू लोकी, मैं इन लेटर्स की बात निकर है। मैं इन लेटर्स की बात कर रहे हूं जो हम किसी को बात बताने करे के लिखते हैं पर मैं, लेटर है डिक क्यों? लेटर लिखने के लिए तो हमारे पास फेस्बूक और वर्ट सप है ना? नहीं लोकी मैं उसके बात नहीं कर रहे हूँ तो बच्चो अभी आप सब अपनी ग्रैंड मैदर के लिए एक लैटर लिखो जिसमें आप सब बता रहे हो कि आपने अपनी होलिडेज में क्या किया पर मैम अब क्या लोकी मैं मैं तो अपने ग्राम मदर के साथ पहले से रहता हूं तो उन्ही तो पहले से पता है कि मैंने अपनों रिडिस में क्या किया था ओके तो अभी तुम अपनी आंटी के लिए लेटर लिखो अपनी न्यू बास साइकल के बारे में क्या मुझे एक न्यू बाइसाइकल मिल रही है वाउ पर मैम आपको कैसे पता कि मुझे एक न्यू बाइसाइकल मिल रही है नहीं लौकी तुम्हें कोई नई बाइसाइकल नहीं मिल रही है पर मैं अपने एंटी को जोड़ा लेटर कैसे लिखो मैम तो उसको लेटर लेखो ज लाइटर लिखो मैम मुझे आप से कुछ पूछ ना था No more questions अभी उतना ही करो जितना मैंने कहा Okay मैम Students आप अपने homework में लाइटर लिखो और कर लास में आकर दिखाओ Students I hope कि आप सबने अपना homework किया होगा What about you Lockie? क्या तुमने लाइटर लिखा? Yes मैम Good Lockie तुमने किसको लाइटर लिखा है? मैम मैंने आपको लाइटर लिखा है मुझे? Yes मैम मैम आपने ही तो बोला था कि मुझे जिस से बात करनी है मैं उसको लाइटर लिख सकता हूँ तो मुझे आप से बात करनी थी चलो सुनाओ Okay Dear मैम मैंने ये लेटर आपको ये चीज़ पूछने के लिखा है कि क्या मैं अपने कजन लाइटर लिख सकता हूँ लोकी क्या तुमें मजाख लग रहा है पर मैम कल मैं आपको ये ही कुशन फुटना जाता था पर अपने मेरे कुशन का जवाब भी नहीं दिया लोकी मैं तुमसे परिशान हो चुकी हूँ एक काम करो कल अपनी मैम से नोट लिख वा करा हूँ ओके मैम पर मैम अब क्या मैम को लिटल में लिखने के लिए क्या बोलू कि उन्हों ने चुट्टियों में क्या क्या लाकी